2015 में, नर्गिस फाखरी मेलिसा मैककार्थी, जेसन स्टैथमा, रोज बायन, मिरेंडा हॉर्ट, बॉबी कैन्वले, एलिसन जेनी और जूड लॉर इंस पाई जैसे हॉलिवूड सितारों में शामिल हुई, एक विशाल और मनोरंजक एक्षन थरिला जिसमें नर्गिस ने पतनी लॉरी से मिला था, पॉल और उनकी पतनी वैश्विक प्राणी हैं और अंतराष्ट्रिय सिनेमा के प्रशन सक हैं, इसलिए उन्हें मेरे काम के बारे में पता था, फिर एक दिन रात के खाने के दोरान उन्होंने मुझसे पूछा कि क्या मुझे इस भूमिका में दिल अपने किरदार से प्यार था, तो यह सपश्ट था और मैंने स्वीकार कर लिया, नर्गिस को एक पेशेवर एक्शन टीम के साथ करीब एक हफते तक ट्रेनिंग करनी पड़ी, हम दिन में लगभग 6 घंटे प्रशिक्षन ले रहे थे और मैं अपने कुछ अभ्यास करने के अपने कमरे में वापस जाता था, मैंने कोरियोग्राफ किये गए द्रिश्यों को सीखा लेकिन निश्चित रूप से सेट पर चीजे गलत हो सकती है और ऐसा हुआ और मैंने खुद को चोट पहुंचाए, लेकिन यह था इसके लायक